जा रही है, उसका जिक्र संजय सिंह करते हुए नजर आए और सरकार को घेरते हुए नजर आए। आगे बढ़ते हैं, खबर गाजियाबाद से है, जहां एक छोटी सी बच्ची ने अपने जन्मदिन पर अनोखा संकल्प लिया। बता दें कि शालीमार गार्डन्स में रहने वाली एक बच्ची ने अपने जन्मदिन पर एक पेड़ लगाने का निर्णय लिया और बच्ची के इस फैसले में स्थानीय पार्षद पप्पू पहलवान ने उसका साथ दिया। उनका मानना है कि जन्मदिन और अन्य समारोह पर आने वाले खर्च को कम करते हुए वो उससे पेड़ खरीदकर वृक्षारोपण कर सकते हैं।
देश भर में कोरोना काल के दौरान ऑक्सीजन के महत्व को हमने पहचाना। इसी को देखते हुए गाजियाबाद के शालीमार गार्डन वार्ड नंबर 78 के पार्षद ने एक ऐसी मुहिम चलाई है जो वाकई काबिल तारीफ है। उन्होंने जन्मदिन और शादी की सालगिरह के दौरान वर्षगांठ पर अगर कोई भी चाहे तो उनके स्थानीय जो पार्क पड़ता है उसमें पौधा और पेड़ लगा सकते हैं। ये बेहद ज़रूरी है पर्यावरण के लिए। हमारे साथ मौजूद है एक बच्ची जिसका आज जन्मदिन मनाया गया है। बेटा क्या नाम है आपका?
सृष्टि राघव।
आ- आज क्या जन्मदिन है आपका?
हाँ।
पेड़ लगाया है आपने।
हाँ।
कितना ज़रूरी है पेड़, क्योंकि ऑक्सीजन को सब समझ चुके हैं, ऑक्सीजन बेहद ज़रूरी था, महत्व था उसका, और अब ऐसे में आपने पेड़ लगाया। कौन सा पेड़ लगाया?
आम का।
किसने कहा था आपको?
अंकल पप्पू पहलवान जी ने कहा था और मुझे भी लगा था कि पेड़ लगाना ज़रूरी है क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से ऑक्सीजन बहुत कम मिल रही थी।
ऑक्सीजन जाहिर तौर पर ऑक्सीजन का महत्व हमने पहचाना है और इस दौरान खुद इनिशिएट लिया गया है। स्थानीय पार्षद वार्ड नंबर अठहत्तर के पप्पू पहलवान हमारे साथ हैं। आप बताएं, ये एक इनिशिएट लिया गया है बच्चों के जन्मदिन पर, शादी की सालगिरह पर, जिस तरीके से पेड़ लगाने की बात कही गई है, कोरोना काल के दौरान हम सभी महत्व जान चुके हैं ऑक्सीजन का, क्या कहेंगे?
ऐसा है कि जो ये पहल की है, ये जो ऑक्सीजन पूरे देश में कमी रही, हम लोगों ने क्योंकि संस्थाएं बहुत पेड़ लगाती है और पेड़ टूट मर जाते हैं या कोई ना कोई खा लेता है। हमने जो पेड़ लगाए हैं बच्चों के जन्मदिन पर और जो वर्षगांठ है शादी की उस पर, कि वो लोग अपना एक एक पेड़ जो जिसका जन्मदिन है वो पेड़ गोद ले और उस पे, पेड़ की देख रेख के लिए लगातार उसकी देख रेख के लिए वो व्यवस्था करे, उस पर जाल लगाए, उस पर रोज़ सुबह शाम पानी दे, उसकी पूरी जब तक वो बड़ा ना हो जाए पेड़ उसकी जिम्मेवारी उनकी है। और लगातार हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो लोग जिनके जन्मदिन थे, जिनकी शादी की वर्षगांठ थी, वो लगातार पेड़ लगा रहे हैं।
अच्छी पहल है पार्षद पप्पू पहलवान की, क्योंकि जाहिर तौर पर अगर सभी स्थानीय पार्षद इस तरीके की मुहिम लाएंगे तो जाहिर तौर पर पर्यावरण से जो खिलवाड़ सालों से हो रहा है, कहीं ना कहीं पर्यावरण अच्छा होगा और ऑक्सीजन सभी लोगों को पर्याप्त मात्रा में मिल जाएगी। गाजियाबाद से अपने सहयोगी भरत के साथ JITENDER BHATI, prime news.
और यहाँ एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के उस पार कुछ और खबरें।